So hello everyone, welcome back to the channel. तो ये वीडियो है आपकी PART 2, ठीक है, जो आपका <clears throat> इस वीडियो का PART 1 था उसमें हमने जो आपकी क्लास ट्वेल्थ मैथ की जो सेकंड बुक है उसकी जो एक्सरसाइज 7.1 है Integration की, उसके क्वेश्चन नंबर 1 से क्वेश्चन नंबर 10 तक किए थे। तो ये वीडियो आपकी उसी की PART 2 है और इस वीडियो में हम यहाँ पर जो है <clears throat> क्वेश्चन नंबर 11 से आगे को जो है क्वेश्चन कंटिन्यू करेंगे और देखते हैं इनका सॉल्यूशन कैसे होने वाला है। तो फटाफट से वीडियो को शुरू करते हैं। Question number 11, integration of x cube plus five x square minus four upon x square d x, ठीक है। तो ये जो हमारा फंक्शन है इसकी हमने Integration करनी है। तो आपने यहाँ पे क्या करना है, जो ये एक्स स्क्वायर है ना, जो ये एक्स स्क्वायर है ये यहाँ पे सबके किस में है, डेनोमिनेटर में, सबके हर में है। तो आपने इसको सबको अलग अलग क्या कर देना है, इसके डेनोमिनेटर में रख देना है, अलग अलग सबके हर में रख देना है। देखो कैसे मैं क्या कहना चाह रहा हूँ समझो। I is ये Integration, ठीक। तो क्या करना है, x cube upon x square plus five x square upon x square minus four upon x square और साथ में क्या आ जाएगा डी, ठीक है। तो हम इसको यहाँ पे ऐसे भी लिख सकते हैं क्योंकि जो आपका एक्स स्क्वायर है ये यहाँ पे सबके हर में है, तो यहाँ पर हम इसको इस टाइप से स्प्लिट करके भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखते हैं आगे क्या होगा। I is equals to integration, यहाँ पे देखो एक्स स्क्वायर है और यहाँ पे क्या है एक्स क्यूब है, तो इसके एक्स स्क्वायर से एक्स क्यूब कट जाएगा तो कितना एक एक्स बच जाएगा। यहाँ पे एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कट जाएगा तो सिर्फ 5 बचेगा और यहाँ पे कुछ है नहीं कटने के लिए। तो देखो यहाँ पे क्या होगा, जो आपका एक्स स्क्वायर है ना, ये जो है ये अभी यहाँ पे किसमें हर में, आपका किसमें डेनोमिनेटर में, ये ऊपर चले जाएगा तो किसमें, ये आपका अंश में चले जाएगा। और जब भी कोई चीज़ अपना क्या करते हैं अंश से हर में जाती है फिर हर से अंश में जाती है, तो जो भी उसकी घात होती है वो उसका जो चिन्ह है वो चेंज हो जाता है, है ना। तो यहाँ पे क्या है एक्स स्क्वायर, तो अगर ये ऊपर जाएगा तो क्या हो जाएगा एक्स की घात माइनस दो, ठीक है। बेसिक्स आपका रूल है मैथमेटिक्स का। तो यहाँ पे x plus five minus four x की पावर माइनस टू हो जाएगा, ठीक है। और साथ में क्या आ जाएगा आपका डी एक्स, ठीक। तो आप क्या करते हैं इस डी एक्स को अलग अलग मल्टीप्लाई देते हैं और इन सब की अलग अलग जो है Integration कर देते हैं और आपका आंसर बड़ी आसानी से आ जाने वाला है। तो देखो integration of x d x plus five आपका बाहर आ जाएगा ये वाला, क्योंकि इसकी जो है क्या है कॉन्स्टेंट है, इसकी Integration नहीं होगी। Five d x minus four भी आपका बाहर आ जाएगा और Integration किसकी हो जाएगी एक्स की power minus two d x की आपकी जो यहाँ पे Integration हो जाएगी, ठीक है। यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। आगे देखते हैं, बस अब कुछ नहीं, थोड़ा सा फॉर्मूले जो हैं आपने वो याद कर लिए होंगे, वो याद करके और इसका आप सॉल्यूशन कर सकते हैं। तो यहाँ पे क्या है एक्स है, एक्स की पावर हम कितनी मान सकते हैं 1, तो फटाफट से एक्स की पावर एन डी एक्स वाला फॉर्मूला लगा के इसका कितना हो जाएगा एक्स स्क्वायर अपॉन टू, ठीक है। ये आपको समझ में आ गया होगा अगर आपने फॉर्मूले याद कर लिए, ठीक है। 5, और यहाँ पे मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था कि जो आपकी डी एक्स है उसकी Integration कितनी होती है एक्स, ठीक, माइनस फोर आपका ऐसे कैसे आ जाएगा, यहाँ पे एक्स की पावर माइनस टू, तो जो भी आपकी यहाँ पे पावर होती है उसमें एक जो है जुड़ जाता है और उसके जो हर है उसमें भी एक जुड़ जाता है, ठीक है। एक्स एन एक्स की पावर एन डी एक्स वाला जो है आपका ये फॉर्मूला है उसके हिसाब से, तो एक्स की power two minus two plus one upon minus two plus one, है ना, ये चीज़ आपकी आ जाएगी। आगे देखते हैं, थोड़ा सा और बचा हुआ है। I is equals to x square by two five x minus four, तो देखो यहाँ पे क्या हो जाएगा, माइनस दो में से एक जाएगा कितना बच जाएगा एक्स की पावर माइनस वन, और यहाँ पे माइनस दो में से एक जाएगा तो कितना बच जाएगा माइनस वन, ठीक है। यहाँ पे माइनस वन माइनस आपके क्या हो जाएंगे प्लस, तो I is equals to कितना हो जाएगा x square by two plus five x, यहाँ पे माइनस माइनस आपका क्या हो जाएगा प्लस, और यहाँ पे एक्स की पावर माइनस वन, ठीक है, यहाँ पे जो आपका ऊपर है एक्स की पावर माइनस वन, इसको अगर मैं नीचे हर में भेज दूँ, ठीक है, इसको अगर मैं नीचे डेनोमिनेटर में भेज दूँ तो इसकी घात है वो किसकी हो जाएगी प्लस की, तो यहाँ पे कितना आ सकता है आपका four upon x plus c integration constant लगाते हैं, यह आपके इलेवेंथ क्वेश्चन का आंसर। अब यहाँ पे सॉल्यूशन देख लेते हैं हमने क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ का। यहाँ पे जो अपना क्वेश्चन है कहता है integration of x cube plus three x plus four upon under root x d x, ठीक है। तो इस फंक्शन की हमने Integration करनी है। तो जैसे हमने इससे पहले वाले क्वेश्चन में किया था, जो आपका ये रूट एक्स है, जो आपका एक्स स्क्वायर था उसको सबके जो है बट्टे में अलग अलग कर दिया था, उसी टाइप से जो आपका रूट एक्स है इसको भी सबके बट्टे में अलग अलग कर देंगे और इसी टाइप से आपका क्वेश्चन ही सॉल्व होगा, ठीक है। तो जो इस टाइप के क्वेश्चन है इनको सॉल्व करने का यही तरीका होता है। तो देखो क्या हो जाएगा, x cube upon root x plus three x upon root x plus four upon root x, और साथ में जो बाहर है वो क्या आ जाएगा आपका डी एक्स, ठीक है। इस टाइप से क्वेश्चन सॉल्व होगा। देखते हैं क्या होता है आगे। आई, ठीक है। अब जो आपका रूट एक्स है इसको हम <clears throat> हर से अंश में भेजेंगे, ठीक है। अब इसको हर से अंश में भेजने का क्या तरीका होता है, आपको ये चीज़ पता होगी, अगर नहीं पता तो मैं आपको बता रहा हूँ, आप इसे याद कर लेना कि जो रूट एक्स होता है ना उसको हम एक जो, उसकी जो घात है, अगर किसी फंक्शन के ऊपर रूट एक्स है तो उस जो फंक्शन के यहाँ जो घात होती है वो एक बट्टे दो मानी जाती है, ठीक है। जैसे कि मैं आपको एग्जाम्पल के लिए बताता हूँ कि जैसे एग्जाम्पल के लिए बता रहा हूँ, ठीक है, जैसे रूट दो है तो रूट दो को हम दो की घात एक बट्टे दो भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो इसी टाइप से आपका यहाँ पे क्या है, रूट एक्स है तो इसकी जो घात है वो कितनी हो जाएगी एक बट्टे दो, और जो इसकी घात है एक बट्टे दो, जब मैं उसको ऊपर भेजूंगा मतलब हर से अंश में भेजूंगा तो उसकी घात कितनी हो जाएगी माइनस का एक बट्टे दो। तो देखो यहाँ पे क्या हो जाएगा एक्स क्यूब माइनस का एक बट्टे दो, ठीक है। यहाँ पर आपको समझ में आ गया होगा, ये जो आपका रूट एक्स है इसको मैंने लिख दिया एक बट्टे दो, क्योंकि जो <clears throat> रूट एक्स जो अगर रूट है तो रूट को हम घात में चेंज कर सकते हैं और वो घात में चेंज होता है एक बट्टे दो के रूप में, ठीक है। तो यहाँ पे एक्स एक बट्टे दो आ गया और इसको मैंने हर से अंश में भेजा तो इसकी जो घात है उसके ऊपर उसका जो चिन्ह था वो पहले प्लस का था, फिर किसका हो गया माइनस का, तो यहाँ पे कितना हो गया एक्स क्यूब यहाँ पे पहले से था उसके साथ क्या हो जाएगा माइनस एक बट्टे दो, ठीक है। आपको इसी चीज़ समझ में आ गई होगी। प्लस थ्री एक्स ये भी चीज़ ऊपर जाएगी तो कितना हो जाएगा, यहाँ पर जो ये वाला एक्स है इसकी पावर कितनी है वन, और कितना हो जाएगा one minus one by two, ठीक है। प्लस फोर आपका ऐसे कैसे रहेगा, ये जो रूट एक्स है ऊपर जाएगा तो कितना हो जाएगा एक्स की पावर माइनस की वन बाई टू, ठीक है, और साथ में क्या आ जाएगा डी एक्स। अब क्या करते हैं, इस डी एक्स की मल्टीप्लाई इन सब के साथ करते हैं और इनको अलग अलग इंटीग्रेट कर देते हैं, जो हमारा आंसर बड़ी आसानी से आ जाने वाला है।
तो पहले यहाँ पे जो घात है उनको सॉल्व कर लेते हैं। तो क्या हो जाएगा, I is equals to, देखो ज़रा यहाँ पे x, यहाँ पे three minus one by two, ठीक है। तो जब इसे आप सॉल्व करेंगे तो कितना आएगा, फाइव बाई टू, ठीक है। बड़ा आसान है, हरों को यहाँ पे क्या करना है, घटाना है, बेसिक सी चीज़ है। थ्री, यहाँ पे <clears throat> वन में से वन बाई टू, ठीक है, एक में से आधा माइनस होगा तो कितना आएगा, आधा आ जाएगा, तो वही वन बाई टू, ठीक, प्लस फोर एक्स की power minus one by two, यहाँ पे क्या आ जाएगा, डी एक्स। तो अब इनको अलग अलग इंटीग्रेट कर देते हैं। Integration ऑफ एक्स की power five by two d x plus three आपका क्या है, कांस्टेंट है, बाहर आ जाएगा, ठीक है, बेसिक सी चीज़ें हो गई हैं अभी। एक्स की power one by two d x plus four भी आपका क्या है, कांस्टेंट है, वही बाहर आ जाएगा। Integration एक्स की power minus one by two d x, ठीक है। फटाफट से इनको इंटीग्रेट कर देते हैं और <clears throat> इसके साथ जो आपका इसका आंसर आ जाएगा, है ना। तो अब देखो यहाँ पे जो फॉर्मूला लगेगा वो लगेगा Integration ऑफ एक्स की पावर एन डी एक्स वाला, ठीक है। जैसे कि मैंने आपको पिछली वीडियो में बोला था कि आपके एनसीईआरटी की जो बुक है उसमें जितने भी फॉर्मूला हैं उनको या, <clears throat> उनको आपको याद करना पड़ेगा, ठीक है। तो उसी का आपका एक फॉर्मूला होता है, वो होता है Integration ऑफ एक्स की power n d x is equals to x की power n plus one upon n plus one, ठीक है। आप उसे याद कर सकते हैं। तो यहाँ पर उसी जो है अपना फॉर्मूला उसको यूज़ करेंगे और इन सबको इंटीग्रेट करेंगे। तो देखो क्या होता है, ठीक है, जो भी यहाँ पर घात होती है उसमें एक जुड़ जाता है और उसके हर में भी वही चीज़ आके एक जुड़ जाता है। देखो क्या होगा, एक्स की power five by two plus one upon five by two plus one, ठीक है, प्लस थ्री आपका ऐसे का ऐसी सेम चीज़ यहाँ पे भी होगी, एक्स की power one by two plus one upon one by two plus one, ठीक, प्लस फोर, वही सेम चीज़ यहाँ पे भी होगी, एक्स की power minus one by two plus one upon minus one by two plus one, ठीक है। यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। आगे सॉल्व करते हैं इसे, ठीक है। अब बड़ा जो आपका क्वेश्चन है आसान हो गया, ठीक है, सिर्फ यहाँ पर जोड़ घटाव करना है और आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। Five by two plus one, five by two plus one को जब हम सॉल्व करेंगे तो कितना आएगा, सेवन बाई टू, ठीक है, और यहाँ पे भी नीचे कितना आ जाएगा, सेवन बाई टू प्लस थ्री आपका यहाँ पे one by two plus one, one by two plus one, इसे सॉल्व करेंगे तो कितना आएगा, एक्स की पावर थ्री बाई टू, और यहाँ पे पावर कितने एक्स, ये जो आपका आंसर है वो कितना आ जाएगा, एक्स की पावर थ्री बाई टू, ठीक है। यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। आगे देखो प्लस फोर, यहाँ पे देखो माइनस जो है आपका one by two plus one और यहाँ पे नीचे minus one by two plus one, ठीक है। तो जब हम इसे सॉल्व करेंगे तो हमारा आंसर कितना आ जाएगा, वन बाई टू एक्स की power one by two upon one by two, ठीक है। तो इतना हो चुका है, ठीक है, कुछ नहीं किया है, सिर्फ यहाँ पे जो घात है उनको घटा दिया है, ठीक है। अब यहाँ पे देखो क्या है, सेवन बाई टू, अगर ये ऊपर जाएगा, ठीक है, अभी हर में है, जब ये अंश में जाएगा तो जो इसकी जो चीज़ अंश में है वो हर में चली जाएगी और जो चीज़ की हर में है वो अंश में चली जाएगी। तो सेवन बाई टू का कितना हो जाएगा, टू बाई सेवन, एक्स की पावर सेवन बाई टू, ठीक है, प्लस ये सारे के सारे आपके बेसिक्स हैं, ठीक है। ये मैथ हम नाइन्थ में टेंथ में ये सब इन सब क्लासेस में ये जो ये वाली मैथ है, ठीक है, फ्रैक्शन वाली जो मैथ है ये हम पढ़ के आ चुके हैं, ठीक है। यहाँ पे देखो थ्री बाई टू है, जब ये ऊपर जाएगा तो कितना होगा टू बाई थ्री, इस टू की मल्टीप्लाई इस थ्री के साथ हो जाएगी तो कितना आ जाएगा सिक्स बाई थ्री और एक्स की पावर थ्री बाई टू, ठीक। अब यहाँ पे प्लस यहाँ पे देखो ये टू भी ऊपर जाएगा, इसकी मल्टीप्लाई फोर के साथ हो जाएगी तो कितना आ जाएगा एट, और यहाँ पे कितना आ जाएगा एक्स की पावर वन बाई टू, ठीक है। थोड़ा सा और सॉल्व कर लेते हैं और आपका आंसर फटाफट से आ जाएगा। तो इसमें तो हमने कोई चेंजिंग नहीं करनी है, टू बाई सेवन एक्स की पावर सेवन बाई टू, ठीक है, ये तो पहले से सॉल्व है, प्लस थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स, ठीक है, इससे कितनी बार कट जाएगा टू जा कट जाएगा तो यहाँ पे कितना आ जाएगा टू एक्स की power three by two plus यहाँ पे कितना आ गया एट एक्स की power one by two plus यहाँ पे क्या लगा देंगे Integration कांस्टेंट, तो ये हो जाएगा आपके ट्वेल्थ क्वेश्चन का आंसर। तो अब यहाँ पे सॉल्यूशन देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन का, ठीक है। यहाँ पर हमारे पास है integration of x cube minus x square minus x plus one upon x minus one d x की हमने यहाँ पे क्या करनी है Integration करनी है, ये हमको यहाँ पे फंक्शन दिया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो क्या होगा, थोड़ा सा यहाँ पे ध्यान से समझना, ठीक है। ये जो क्वेश्चन है इसमें बहुत सारे स्टूडेंट क्या होते हैं कंफ्यूज होते हैं और एग्जाम में इसको गलत करके आ जाते हैं, ठीक है। तो देखना यहाँ पे क्या होगा, आपका क्या है एक्स क्यूब है माइनस एक्स स्क्वायर है माइनस एक्स है प्लस वन है, ठीक है। तो ये जो आपकी टर्म है ना यहाँ पे, यहाँ पे जो आपकी टर्म आ रही है ये सारी की सारी इनमें से कुछ ना कुछ मुझे कॉमन निकालना पड़ेगा, तब जाके आपका ये क्वेश्चन सॉल्व होगा, ठीक है। तो यहाँ पर आपकी चार टर्म है, तो पहले जो पहली और जो दूसरी टर्म है इससे कॉमन निकालते हैं, फिर तीसरी और चौथी टर्म से कुछ कॉमन निकाल देते हैं, ठीक है। तो देखो क्या होगा, <clears throat> यहाँ पे क्या है एक्स क्यूब, यहाँ पे है एक्स स्क्वायर, तो इन दोनों में से क्या कॉमन आ सकता है आपका एक्स स्क्वायर, ठीक है। आपका एक्स स्क्वायर कॉमन आ जाएगा, तो अंदर क्या रह जाएगा एक्स माइनस वन, ठीक है। आप समझ गए होंगे, यहाँ पे एक्स क्यूब और एक्स स्क्वायर मैंने में से मैंने एक्स स्क्वायर कॉमन निकाल दिया तो अंदर क्या रह दिया एक्स माइनस वन रह गया, ठीक। आगे आगे देखो यहाँ पे तीसरी और जो आपकी चौथी टर्म है उसमें क्या है माइनस एक्स प्लस वन, तो इसमें तो क्या है कॉमन निकालने के लिए, इसमें हम माइनस वन कॉमन निकाल सकते हैं, इसमें हम क्या कॉमन निकाल सकते हैं माइनस वन, ठीक है। तो माइनस वन कॉमन निकाल देंगे तो जो आपका अंदर का जो चिन्ह है ये क्या हो जाएगा चेंज हो जाएगा, तो कितना आ जाएगा एक्स माइनस वन, ठीक है। बेसिक मैंने यहाँ पे मैथमेटिक्स लगाई है, कोई इतनी टफ या फिर हाई लेवल की मैथमेटिक्स नहीं है, ठीक है। सिंपल ये सारी की सारी चीज़ें हम नाइन टेंथ में सीखते हैं, ठीक है। मैं फिर रिपीट कर रहा हूँ, कोई बेसिक सी ये मैथमेटिक्स है, ठीक है, आपकी एलजेब्रा वाली। नीचे क्या रह जाएगा आपका एक्स माइनस वन, ठीक है। चलो आगे देखते हैं Integration ऑफ, अब ये जो ये है ना x square x minus one minus one x minus one, ये जो आपकी पूरी टर्म है इससे मेरे को कुछ ना कुछ कॉमन निकालना पड़ेगा, ठीक है। इस पूरी टर्म में से, इस पूरी टर्म में से मैं क्या कॉमन निकाल सकता हूँ, देखो दो चीज़ें सेम दिख रही हैं, वो है आपकी एक्स माइनस वन और एक्स माइनस वन, तो यहाँ से क्या कॉमन आ जाएगा आपका एक्स माइनस वन, ठीक है। जब इस पूरी टर्म में से एक्स माइनस वन कॉमन आ जाएगा तो अंदर क्या बच जाएगा बताओ, एक्स स्क्वायर माइनस वन, ठीक है। ये ये चीज़ और ये चीज़ अगर कॉमन आ जाएगी तो ये चीज़ तो बाहर चल जाएगी, है ना, जो हमने कॉमन लिया है, अंदर क्या रह जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस का वन। तो ये चीज़ मैंने की है, यहाँ पर आ जाएगा डी एक्स और अपॉन में कितना आ जाएगा आपका एक्स माइनस वन, ठीक है। तो आपका क्वेश्चन वाला है, तो इस वाले एक्स माइनस जो आपका हर में जो हमको क्वेश्चन में एक्स माइनस वन दिया था उससे ये वाला एक्स माइनस वन क्या हो जाएगा कैंसिल आउट। तो हमारे पास जो क्वेश्चन है वो किस टाइप से चेंज हो जाएगा, देखो एक्स स्क्वायर माइनस वन क्या आ जाएगा डी एक्स, ठीक है। तो अब इसकी Integration कर लेते हैं, अब तो बहुत आसान हो चुका है, ये तो हम सीखते हुए आ चुके हैं, ठीक है। जो डी एक्स है इसकी मल्टीप्लाई दोनों में अंदर कर देते हैं और अलग अलग इनको Integration, ठीक है। डी एक्स की मल्टीप्लाई एक्स स्क्वायर के साथ करते हैं तो कितना हो जाएगा x square d x minus, ठीक है, इसको भी अलग Integration दे देते हैं। डी एक्स की मल्टीप्लाई वन के साथ होगी तो कितना आ जाएगा डी एक्स, ठीक है। ये हो गया, देखते हैं आगे क्या होगा। तो यहाँ पर आपका एक्स स्क्वायर, इसकी Integration कितनी हो जाएगी एक्स क्यूब अपॉन थ्री, ठीक है। क्योंकि इस टाइप के हम बहुत क्वेश्चंस कर चुके हैं इस पार्ट में भी, इससे पहले वाले पार्ट में भी, इसमें कोई ज़्यादा ना समझ में आने वाली बात नहीं है, ठीक है। और जो आपका डी एक्स है उसकी Integration कितनी होती है एक्स, ठीक है, ये मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ, प्लस Integration कांस्टेंट। तो ये हो गया आपका थर्टीन पार्ट का आंसर। अब यहाँ पर अपना आ गया है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, तो इसका भी सॉल्यूशन देख लेते हैं। यहाँ पर जो अपना क्वेश्चन है कहता है integration of one minus x और यहाँ पे उसके साथ मल्टीप्लाई में है रूट एक्स और साथ में है डी एक्स, ठीक है। तो इसका भी सॉल्यूशन देख लेते हैं, आसान सा क्वेश्चन है आपका सॉल्यूशन, ठीक है। इसका सॉल्यूशन देखते हैं। इस क्वेश्चन में हमने क्या करना है, जो आपका रूट एक्स है ना, इसकी मल्टीप्लाई अंदर कर देंगे, ठीक है। अंदर से मेरा मतलब है वन माइनस एक्स के साथ इसकी मल्टीप्लाई कर देंगे। तो देखो क्या होगा, रूट एक्स की मल्टीप्लाई वन के साथ होगी तो कितना आ जाएगा रूट एक्स माइनस एक्स की मल्टीप्लाई रूट एक्स के साथ होगी तो कितना आ जाएगा एक्स रूट एक्स। तो अब आगे देखते हैं, साथ में बाहर क्या आ जाएगा डी एक्स, ठीक है। तो आगे देखते हैं I is equals to integration, ठीक है। मैं आपको <clears throat> जो आपका इसका ट्वेल्थ वाला पार्ट था उसमें मैंने आपको बताया था कि जो आपका रूट एक्स होता है उसको हम क्या लिख सकते हैं, उसकी पावर वन बाय टू, ठीक है। तो यहाँ पे रूट एक्स की जगह कितना आ जाएगा वन बाय टू माइनस, अब देखो यहाँ पे जरा ध्यान समझना, यहीं पे ही बहुत सारे स्टूडेंट को कन्फ्यूजन होती है। यहाँ पे जो एक्स की पावर है वो कितनी है वन, ठीक है, जहाँ पे एक्स की पावर है वो कितनी है वन, और यहाँ पे जो आपका ये रूट एक्स है इसकी पावर कितनी हो जाएगी वन बाय टू। तो इसको मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ वन, यहाँ पे जो ये वाला एक्स है इसकी पावर हो गई वन और जो ये वाला एक्स है इसकी पावर कितनी हो गई वन बाय टू, ठीक है। तो इतना हो गया, यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। यहाँ तक अगर आ गया तो ये वाला क्वेश्चन बड़ी आसानी से आप सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। तो देखो यहाँ पे है एक्स की पावर वन और यहाँ पे एक्स की पावर वन बाय टू। तो आपको एक चीज़ पता होगी कि अगर दो अपने पास फंक्शन है और उनकी कुछ घातें हैं और वो जो दो फंक्शन है वो समान है और वो किसमें है गुणा में है, तो उनकी घातें आपस में जुड़ जाती हैं, ठीक है। मैं आपको एक बार फिर से समझाता हूँ, इसमें कंफ्यूज मत रहना। अगर आपके पास दो फंक्शन है जो कि सेम है, ठीक है, यहाँ पे भी एक्स है यहाँ पे भी एक्स है, सेम फंक्शन है और उनकी कुछ घातें हैं और वो जो दोनों फंक्शन है वो आपस में किसमें है गुणा में है, तो उनकी घातें क्या होती हैं जुड़ जाती हैं, ठीक है। तो यहाँ पे कितना हो जाएगा एक्स की power one plus one by two, ठीक है। आपको समझ में आ गया होगा मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पे एक्स और एक्स सेम है और साथ में किसमें मल्टीप्लाई में, तो जो इनकी पावर से जो इनकी घातें हैं आपस में जुड़ जाएंगी, ठीक। तो एक्स की पावर वन बाय टू ये वाला सेम रहेगा, यहाँ पे क्या हो जाएगा देखो एक्स की power one plus one by two साथ में कितना आ जाएगा डी एक्स, ठीक। चलो देखते हैं आगे, Integration एक्स की पावर वन बाई टू, यहाँ पे देखो one plus one by two कितना होता है, थ्री बाई टू, साथ में कितना आ जाएगा डी एक्स, ठीक है। तो अब कितना आसान हो चुका है क्वेश्चन है, इसे सॉल्व कर लेते हैं फटाफट। दोनों की जो है मल्टीप्लाई डी एक्स के साथ कर देते हैं और दोनों को अलग अलग इंटीग्रेट कर देते हैं। तो कितना हो जाएगा एक्स की power one by two d x minus x की power three by two d x, ठीक है। वही वाला फॉर्मूला यहाँ पर जो आपका फॉर्मूला लग जाएगा, इंटीग्रेशन ऑफ एक्स की पावर एन डी एक्स वाला यहाँ पर फॉर्मूला लग जाएगा। तो क्या हो जाएगा देखो, एक्स की power one by two plus one upon one by two plus one minus यहाँ पर क्या है एक्स की पावर थ्री बाई टू, तो क्या हो जाएगा एक्स की power three by two plus one upon three by two plus one, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका, सॉल्व कर लेते हैं, आपका आंसर आने वाला है बस। I one by two plus one कितना होता है थ्री बाई टू, और यहाँ पे भी कितना हो जाएगा थ्री बाई टू, ठीक, प्लस सॉरी माइनस, प्लस नहीं माइनस है, यहाँ पे three by two plus one, तो थ्री बाई टू प्लस वन कितना होता है फाइव बाई टू, नीचे भी कितना आ जाएगा फाइव बाई टू। थोड़ा सा एक स्टेप और बचा है, उसे देखते हैं अगले पेज में। तो यहाँ तक अपना जो क्वेश्चन है वो सॉल्व हो चुका था, तो देखते हैं क्या होता है। यहाँ पर आपका थ्री बाई टू, ठीक है, इसे अगर हम न्यूमिनेटर अंश में भेजेंगे तो कितना हो जाएगा टू बाई थ्री एक्स की power three by two minus two by five x की पावर फाइव बाई टू, और यहाँ पे लगा देंगे आपका इंटीग्रेशन कांस्टेंट, तो ये हो जाएगा आपके इसके क्वेश्चन का आंसर। तो आप देख लेते हैं अपने क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का सॉल्यूशन। यहाँ पे कह रहा है integration of root x three x square plus two x plus three d x, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा फंक्शन है, इसको मैंने यहाँ पे क्या कहते हैं इसकी इंटीग्रेशन करनी है। तो फटाफट से देखते हैं इसको कैसे यहाँ पे इंटीग्रेट करेंगे। I is equals to, देखो सबसे पहले क्या करना है, इंटीग्रेशन का साइन फिलहाल ऐसे रहने देते हैं। यहाँ पे जो आपका रूट एक्स है, ठीक है, मैंने आपको जो <clears throat> इससे पहले वाला क्वेश्चन है मैंने उसमें आपको बता दिया है कि जो आपका रूट एक्स है उसको हम क्या लिख सकते हैं, एक्स की पावर वन बाई टू, इसको रूट एक्स को एक्स की पावर वन बाई टू लिखा जा सकता है, है ना। ये मैंने आपको पिछले क्वेश्चन में बता दिया है ये वाला कॉन्सेप्ट। इसको फिलहाल जो आपका बाकी है वो सब कुछ सेम रहेगा, बस ये जो रूट एक्स है इसको मैंने किस में चेंज कर दिया, एक्स की पावर वन बाई टू में मैंने इसको चेंज कर दिया, ठीक है। तो three x square plus two x plus three साथ में डी एक्स, ठीक है। बाकी आपका सब कुछ सेम है, बस इसको यहाँ पे चेंज कर दिया है। अब देखो आगे क्या करना है, यहाँ पे जो आपका ये <clears throat> एक्स की पावर वन बाई टू है इसकी मल्टीप्लाई अंदर जो है पूरा फंक्शन है इसके साथ कर देंगे और फिर साथ में इनको अलग अलग इंटीग्रेट कर देंगे और आपका आंसर बड़ी आसानी से आ जाने वाला है। तो समझते हैं कैसे होने वाला है। आगे क्या करना है, यहाँ पे जो आपके एक्स और एक्स है, ठीक है, तो मैंने आपको इससे पहले वाले जो क्वेश्चन है उनमें मैं आपको बता चुका हूँ कि अगर आपके आधार समान होते हैं और साथ में मल्टीप्लाई में होते हैं, गुणा में होते हैं, तो जो उनकी घातें होती हैं वो साथ में जुड़ जाती हैं, ठीक है। यहाँ पे एक्स है, यहाँ पे भी एक्स है, दोनों किसमें है, आपस में मल्टीप्लाई में है, गुणा में है, तो जो इनकी घातें हैं वो क्या हो जाएंगी, आपस में जुड़ जाएंगी। तो यहाँ पे क्या होगा, three x two plus one by two, ठीक है, टू प्लस वन बाई टू, ठीक, plus two x one plus one by two. यहाँ पे जो एक्स है उसकी पावर कितनी है एक, और यहाँ पे जो है वो कितनी है एक बट्टे दो, तो दोनों जुड़ जाएंगी, प्लस थ्री एक्स की पावर वन बाई टू, ठीक है। यहाँ पे एक ही एक्स था तो उसमें तो कोई पावर जुड़ने या फिर घटने का कोई मतलब नहीं बनता है, ठीक है। तो यहाँ तक हो चुका है। अब देखो आगे क्या करना है, I is equals to integration, ठीक है। इन सब की जो ये डी एक्स की जो मल्टीप्लाई इन सब के साथ जो फंक्शन है उनके साथ अंदर कर देते हैं और सबको अलग अलग इंटीग्रेट कर देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखो थ्री आपका जो आपका ये वाला फंक्शन है उससे क्या हो जाएगा, थ्री बाहर आ जाएगा, थ्री आपका बाहर हो चुका है। यहाँ पे इसको सॉल्व कर लेते हैं, two plus one by two को सॉल्व करेंगे तो जब इसको हम सॉल्व करेंगे तो कितना आ जाएगा हमारा फाइव बाई टू, ठीक है, ये आ गया। और साथ में कितना आ जाएगा डी एक्स प्लस ये टू आपका इस फंक्शन से बाहर आ जाएगा, यहाँ पर आपकी इंटीग्रेशन, यहाँ पे one plus one by two को सॉल्व करेंगे तो कितना आ जाएगा थ्री बाई टू, साथ में कितना आ जाएगा डी एक्स प्लस जो आपका तीसरा फंक्शन है इससे थ्री बाहर आ जाएगा और यहाँ पर कितना हो जाएगा एक्स की पावर वन बाई टू और साथ में आपका कितना आ जाएगा डी एक्स, ठीक है। तो अब इन सबको इंटीग्रेट करते हैं और आपका आंसर बड़ी आसानी से अब आ जाने वाला है, ठीक है। तो इनको इंटीग्रेट कर देते हैं फटाफट से। I is equals to three, यहाँ पे कितना है देखो एक्स की पावर फाइव बाई टू, तो यहाँ पे कौन सा फॉर्मूला लगेगा, इंटीग्रेशन ऑफ एक्स की पावर एन डी एक्स वाला फॉर्मूला लगेगा, ठीक है। अब ये बहुत बार आपका रिपीट हो चुका है, आपको याद हो चुका होगा, इसमें कोई अब नई बात नहीं है। तो कितना हो जाएगा एक्स की power five by two plus one upon five by two plus one, ठीक। चलो प्लस टू आपका ऐसे कैसे रहेगा, यहाँ पे भी कितना है थ्री बाई टू, तो कितना हो जाएगा एक्स की power three by two plus one upon three by two plus one, ठीक। प्लस आपका जो ये वाला थ्री है ये भी ऐसे कैसे रहेगा और साथ में क्या आ जाएगा एक्स की power one by two plus one upon one by two plus one, ठीक है। ये आपका हो गया। थोड़ा सा आगे बचा है, इसको सॉल्व कर लेते हैं और आपका आंसर आ जाने वाला है। तो देखो यहाँ पे कितना हो जाएगा five by two plus one को जब हम सॉल्व करेंगे, five by two plus one को सॉल्व करने पर आपका <clears throat> कितना आ जाएगा सेवन बाई टू, ठीक है। और नीचे भी कितना आ जाएगा seven by two plus three by two plus one को सॉल्व करेंगे तो कितना आ जाएगा फाइव बाई टू, ठीक है। आपके फ्रैक्शन को कुछ नहीं करना है, जोड़ लें, बड़ा सिंपल सा लॉजिक है, कॉन्सेप्ट है। यहाँ पे भी देखो, यहाँ पे वन बाई टू और वन को जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा आपका three by two, three by two upon three by two. तो बस यहाँ तक आपका जो क्वेश्चन है वो सॉल्व हो चुका है। थोड़ा सा इसको और सॉल्व करते हैं और आपका आंसर आ जाने वाला है। तो देखो क्या होगा, I is equals to यहाँ पर आपका सेवन बाई टू, ठीक है। इसको अगर हम न्यूमिनेटर में लाएंगे तो कितना हो जाएगा टू बाई सेवन, इस टू की मल्टीप्लाई सिक्स के साथ हो जाएगी तो कितना हो जाएगा सिक्स बाई सेवन। यहाँ पर कितना आ जाएगा एक्स की power seven by two plus, अब यहाँ पे देखो आपका क्या है फाइव बाई टू, इस <clears throat> इस फाइव बाई टू को न्यूमिनेटर में ले जाएंगे तो कितना हो जाएगा टू बाई फाइव, इस टू की मल्टीप्लाई इस टू के साथ हो जाएगी तो कितना आ जाएगा फोर बाई फाइव एक्स की power five by two plus यहाँ पे देखो यहाँ पर आपका टू है, या आपका थ्री बाई टू है, इसको अगर हम फिर से न्यूमरेटर में ले जाएंगे तो कितना हो जाएगा टू बाई थ्री, इस टू की मल्टीप्लाई थ्री के साथ हो जाएगी तो कितना आ जाएगा सिक्स बाई थ्री एक्स की power three by two plus कितना आ जाएगा सी, ठीक है। आप इसको सॉल्व कर लेंगे तो यहाँ पे थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स, तो इस सिक्स बाई थ्री की जगह कितना आ जाएगा टू, और ये हो गया आपके फिफ्टींथ क्वेश्चन का आंसर।
तो आप सॉल्यूशन देखते हैं अपने क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का। तो यहाँ पे कह रहा है integration of two x minus three cos x plus e की पावर एक्स डी एक्स, ठीक है। तो हमारे फंक्शन है, इसकी हमने यहाँ पे integration करनी है। और मैं इस क्वेश्चन तक आपको अब रिकमेंड करूँगा, अगर आपने 7.1 एक्सरसाइज के सिक्सटीन क्वेश्चन तक अगर आपने इस वीडियो को जो आपने फॉलो किया है, तो मैं अब आपको यहाँ पर ये चीज़ रिकमेंड करूँगा कि आप इस क्वेश्चन को एक बार खुद से अपने ट्राई करें और एक बार इसको खुद से सॉल्व करने की कोशिश करें, है ना। क्योंकि अब जहाँ तक मेरे को आइडिया है, अब आपको थोड़ा बहुत जो है समझ में आने लग गया होगा कि इस टाइप के क्वेश्चन की Integration कैसे करनी है। उसके बाद जब आप खुद सॉल्व करनी है, उसके बाद आप इस वीडियो से जो है आंसर चेक कर सकते हैं कि आपका जो सॉल्यूशन था, जो आपका मेथड था, वो सही था या फिर नहीं, ठीक है। तो देखते हैं यहाँ पे जो है डी एक्स की मल्टीप्लाई इन सब के साथ हो जाएगी जितने फंक्शन है, और उनकी अलग अलग Integration कर देंगे, ठीक है, सबको अलग अलग इंटीग्रेट कर देंगे। तो क्या हो जाएगा देखो, integration of two x d x minus integration of three cos x d x plus integration of e की पावर एक्स डी एक्स, ठीक है, ये हो जाएगा। अब इनको अलग अलग इंटीग्रेट कर देते हैं और आपका आंसर बड़ी आसानी से आ जाने वाला है, ठीक है। ये आपका टू क्या है, कांस्टेंट है, ये बाहर चले जाएगा आपके किसके, Integration के साइन के। यहाँ पे देखो जरा ध्यान से, यहाँ पे जरा थोड़ा सा ध्यान से समझना, यहाँ पे आपका एक्स, ठीक है, तो यहाँ पे एक्स है, एक्स की पावर कितनी हो जाएगी वन, ठीक है। तो यहाँ पे फॉर्मूला लगेगा Integration ऑफ एक्स की पावर एन डी एक्स वाला। तो क्या होता है उसका फॉर्मूला, ठीक है, मैं आपके लिए एक बार यहाँ पे फिर से ऊपर लिख देता हूँ। तो क्या होता है देखो, एक्स की पावर Integration ऑफ एक्स की पावर एन डी एक्स का फॉर्मूला क्या होता है, x n plus one upon n plus one, ठीक है, ये आपका फॉर्मूला होता है, ये आपको पता है, ठीक है। तो यहाँ पे एक्स की पावर वन है तो कितना हो जाएगा, एक्स की पावर टू अपॉन टू, ठीक है। अगर आप इस वीडियो को फॉलो करते हुए हैं तो आपको समझ में आ गया होगा। माइनस थ्री आपका कॉन्स्टेंट है, बाहर आ जाएगा, कॉस, अब जब थ्री बाहर आ जाएगा तो अंदर क्या रह जाएगा, कॉस एक्स डी एक्स, ठीक है। तो कॉस एक्स की Integration क्या होती है, साइन एक्स, ये हो गया, प्लस जो आपका ई की पावर एक्स है, ई की पावर जो एक्स है उसकी Integration क्या होती है, ई की पावर एक्स ही होती है, आपको पता है। साथ में Integration कांस्टेंट जोड़ देंगे, आपके इस टू से ये वाला टू कैंसिल आउट हो जाएगा, तो क्या आ जाएगा, I is equals to x square minus three sine x plus e की पावर एक्स प्लस सी। तो ये हो गया आपके सिक्सटीन क्वेश्चन का आंसर।